सो गाइस आज का जो टॉपिक है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है तो वीडियो का एंड तक देखते रहिएगा। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर मान लीजिए कभी कभी क्या होता है सिचुएशन कि यहाँ पर हमारे पास एम्पलीफायर कम होने के कारण यहाँ पर हम क्या करते हैं कि यहाँ पर हमारे पास एक एम्पलीफायर होता है और यहाँ पर हमारे पास दो बेस और दो टॉप हमें चलाना होता है, सिंगल सिंगल बेस और डुअल दो टॉप। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम बजा देते हैं या फिर कनेक्शन कर लेते हैं एक बेस और एक टॉप के साथ एक चैनल में हम लगा देते हैं और एक बेस और एक टॉप में दूसरे चैनल में हम लगा देते हैं पैरेलल कनेक्शन में। मतलब कि यहाँ पर एक बेस और एक टॉप को हम एक साथ ही कनेक्ट मतलब कनेक्ट कर देते हैं। एक एक चैनल में एक बेस और एक टॉप हम यहाँ पर लगा देते हैं, जैसा कि यहाँ पर स्क्रीन में आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से। सो यहाँ पर इस इस टाइप से चलाने का यहाँ पर नुकसान आपका क्या क्या होता है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि अगर आपके पास एम्पलीफायर कम है या फिर कम वाटेज का एम्पलीफायर है तो यहाँ पर आप किस टाइप से यहाँ पर आप चलाएँगे, जो कि काफ़ी अच्छे से यहाँ पर सेफ तरीके से आप चला सकते हैं। आपका स्पीकर भी जल्दी जलेगा नहीं और साउंड तो काफ़ी यहाँ पर जो है आपको कम ही मिलेगा। साउंड तो यहाँ पर आप जानते हैं कि यहाँ पर एम्पलीफायर अगर आपके पास छोटे वाटेज का है तो यहाँ पर एम्पलीफायर सॉरी साउंड आपको कम ही मिलेगा, लेकिन आपको एम्पलीफायर और स्पीकर्स ये सारी चीज़ें आपको सेफ भी रखनी पड़ेगी। तो ये सारी चीज़ें आपको फॉलो करने पड़ेगा। तो चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं और वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ और चैनल में अभी तक नए हैं तो नीचे जाकर सब्सक्राइब करिएगा ऐसे ही वीडियो रेगुलर देखने के लिए। तो चलिए बात करते हैं इसी टॉपिक के साथ। थंबनेल में आपने जैसा कि देखा, एक बेस एक टॉप एक चैनल में एक बेस दो, मतलब एक बेस और एक टॉप दूसरे चैनल में चलाना चाहिए या फिर कुछ भी, जैसा कि यहाँ पर थंबनेल में आपने जैसा कि देखा। तो ऐसे चलाने से आपका होता क्या है पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों मान लेते हैं हमारे पास एम्पलीफायर कम वाटेज होने के कारण, जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा। मान लीजिए आपके पास है तीन हज़ार वाट का एम्पलीफायर, कोई सी भी ब्रांड का, स्ट्रेंजर वगैरह वगैरह बहुत सारे। तो यहाँ पर ओनली एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए आपके पास तीन हज़ार वाट का डुअल चैनल पावर एम्पलीफायर आपके पास है, तो यहाँ पर आपके पास है बेस स्पीकर, आपके पास मान लेते हैं यहाँ पर 600 वाट या फिर 800 वाट के स्पीकर है। यहाँ पर मान लीजिए 800 वाट का दो बेस आप यहाँ पर रखे हैं, या फिर हाँ 800 वाट का दो, 600 वाट का या फिर 800 वाट का कोई भी हो, यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर 800 वाट तक हम जाएंगे अगर आपके पास 3000 वाट तक है तो। तो मान लेते हैं यहाँ पर साढ़े छः सौ या फिर 800 का यहाँ पर बेस स्पीकर आप दो दो लगा रहे हैं और आपके पास टॉप है दो, जो कि यहाँ पर 700 या फिर 800 वाट का कंप्लीट टॉप है।
मतलब कि यहाँ पर जो आपका लोड है ये आपका लगभग तीन हज़ार करीबन बन जाता है। मतलब कि एक चैनल में पंद्रह सौ, एक चैनल में पंद्रह सौ, जैसे कि आठ सौ वाट का बेस हो गया, सात सौ वाट का टॉप या फिर आठ सौ वाट का टॉप, लगभग की एम्पलीफायर से हाई वाटेज का यहाँ पर स्पीकर आपका हो जाता है। तो यहाँ पर आप क्या करते हैं कि हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक बेस और एक टॉप को एक साथ कनेक्शन कर देते हैं पैरेलल में और सिंपली एम्पलीफायर में लगा देते हैं चैनल वन में, और सिंपली यहाँ पर एक बेस एक टॉप दूसरे चैनल में वैसे ही हम कनेक्शन कर देते हैं। अच्छा खासा बच जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, एम्पलीफायर भी सही चलता है। हो सकता है लंबे समय तक चलाने में भी एम्पलीफायर ख़राब हो जाए, लेकिन एम्पलीफायर जल्दी ख़राब नहीं होता है। बाई चांस यहाँ पर जो है 20 परसेंट के आसपास एम्पलीफायर आपका ख़राब हो सकता है, लेकिन 80 परसेंट तक मैं आपको बताऊँ एम्पलीफायर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन यहाँ पर आपका दोस्तों होता ये है, एम्पलीफायर आपका हीट हो सकता है, उसके कारण यहाँ पर एम्पलीफायर का शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है, एम्पलीफायर का मॉसफेट ट्रांजिस्टर वगैरह आपका जल सकता है। वहीं हमारा स्पीकर्स मायने रखता है। वहीं अगर हम मैं आपको बताऊँ, अगर आप यहाँ पर लगभग मैं आपको बताना चाहूँ चार घंटे से ऊपर आप चलाते हैं कंटिन्यू, जैसे कि सात घंटा आठ घंटा यहाँ पर अगर कंटिन्यू अगर आप चलाते हैं तो यहाँ पर आपका स्पीकर का कोयल जो है ये आपका काफ़ी ओवर हीट हो जाता है, मतलब कि ज़्यादा गर्म हो जाता है और कोयल जो है धीरे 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 कर कर के आपका जो है कोयल जो है डैमेज होता है, मतलब कि धीरे धीरे आपका कोयल जो है वो आपका मतलब कि डैमेज होता है, मतलब जलने की स्थिति में होता है, मतलब कि धीरे धीरे जलते जाता है जलते जाता है। हालाँकि यहाँ पर आपका एक दिन में नहीं जलेगा, दो दिन में भी नहीं जल सकता। मान लीजिएगा आप तीन घंटा चला के बंद कर देते हैं, चार घंटा चला के बंद करते हैं, फिर भी आपका चल रहा है काफ़ी अच्छे से। यहाँ पर आप सोचेंगे कि अरे यार नहीं जल नहीं रहा है, काफ़ी अच्छे से चल रहा है, स्पीकर्स भी नहीं जला, एम्पलीफायर भी कुछ ख़राब नहीं हुआ। लेकिन वहीं अगर आप तीन दिन या फिर चार दिन पाँच दिन आप चलाए तो यहाँ पर आपका स्पीकर्स गारंटी है कि एक स्पीकर या फिर दो स्पीकर या फिर ट्यूटर हॉर्न ये आपका जल सकता है। सो ये स्पीकर और ट्यूटर जो है जलने का कारण सिर्फ सिर्फ यहाँ पर आपका ओम्स मैचिंग ना होना, यहाँ पर एम जो ओम्स है ये आपका मैचिंग नहीं होता है, तो यहाँ पर प्रॉपर तरीके से वो स्केल यहाँ पर आपका काम नहीं करता, तो यहाँ पर आपका कोयल जो है ये आपका डैमेज होता है और जो आपका मैग्नेट है वो काफ़ी ओवर हीट हो जाता है, तो यहाँ पर आपका स्पीकर्स भी जलने का चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप यहाँ पर ऐसे करके आप कभी मत चलेगा डीजे सेटअप को। हो सकता है अगर मान लीजिए अगर, अगर आपके पास अगर एक ही एम्पलीफायर है, आप चलाना चाहते हैं तो यहाँ पर ओम्स मैचिंग करके चलाइए। हालांकि आपका ओवरलोड हो रहा है, यहाँ पर आप सिंपली बेस को एक चैनल में लगाइए, दो बेस है आपका तो यहाँ पर दो बेस को पैरेलल कनेक्शन करिए, चैनल वन में लगाइए, और जो टॉप है उसको पैरेलल कनेक्शन करिए और दूसरे चैनल में लगाइए। मतलब एक एक चैनल में एक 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 मतलब टॉप और बेस अलग अलग लगाइए, जो कि ओम्स मैचिंग हो सके। टॉप का जो है ओम्स ये आपका टू ओम्स में चलेगा, और जो बेस स्पीकर है ये आपका चलेगा फोर ओम्स में पैरेलल कनेक्शन में। तो काफ़ी अच्छे से चलेगा, स्पीकर्स भी जलेगा नहीं जल्दी, हालांकि साउंड कम आएगा। और वैसे भी आपका जो है स्पीकर्स जलने का चांसेस वैसे भी है अगर आप छोटे एम्पलीफायर में चलाते हैं तो, लेकिन वैसे आपका जो है सेफ रहेगा अगर आप ओम्स मैचिंग करके चलाते हैं तो। साउंड जो है आपका कम आएगा ही आएगा, क्योंकि आप भी जानते हैं कि एम्पलीफायर छोटा है। और यहाँ पर आपका जो है स्पीकर्स वगैरह आप काफ़ी अच्छे से सेफ तरीके से चला सकते हैं। तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कभी भी यहाँ पर एक बेस और एक टॉप एक साथ चलाने के लिए एक चैनल में। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे तो मैंने सोचा कि आपको बताने की कोशिश करूं। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्पीकर्स डैमेज होते हैं उस टाइप से चलाने में, एक बेस एक टॉप एक साथ चलाने में स्पीकर डैमेज होते हैं। यहाँ पर आपका कोयल जो है ये धीरे धीरे डैमेज होके काफ़ी ज़्यादा जल जाता है, बर्न हो जाता है, जल जाता है, और आपका स्पाइडर भी जल जाएगा। हो सकता है स्पीकर में आग भी पकड़ सकता है अगर आप 10 घंटा 12 घंटा के आसपास आप चलाते हैं तो स्पीकर्स में आपका जो स्पाइडर है, कौन है, ये आपका जल भी सकता है, क्योंकि काफ़ी ओवर हीट हो जाता है, मैग्नेट काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाता है, उसके कारण कोयल, वॉइस कोयल जो है वो आपका काफ़ी हीट हो जाता है। तो वो आपका जो हीट होगा वो जलेगा, तो धीरे धीरे आपका जो है कौन जो है पेपर कौन ये भी आपका जल सकता है, स्पाइडर भी आपका जल जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो आपका नुकसान आपको हो सकती है। तो आप सीधी सीधे अगर आपके पास एक ही एम्पलीफायर है और आप दो बेस दो टॉप चलाना चाहते हैं तो एक एक चैनल में आप चलाइए, काफ़ी अच्छे से आपका रन होगा, स्पीकर्स जलेंगे नहीं जल्दी। और हो सके तो आप थोड़ा बहुत अमाउंट लगाकर एम्पलीफायर आप परचेस कर लीजिए, काफ़ी अच्छे से आपका रन होगा। ओम्स मैचिंग करके चलाइए, लोड कैलकुलेशन सही होना चाहिए, काफ़ी अच्छा साउंड बेस क्वालिटी और यहाँ पर आपका एम्पलीफायर स्पीकर्स काफ़ी सेफ रहेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही था कि आपका स्पीकर्स एम्पलीफायर कैसे आप सेफ रखेंगे। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे तो मैंने सोचा एक वीडियो आपके लिए होना चाहिए। तो वीडियो को फटाफट से लाइक करिए, शेयर करिए उन दोस्तों के साथ जो इस टाइप के मिस्टेक करते हैं, तीन स्पीकर चलाते हैं एक चैनल में या फिर पांच स्पीकर चलाते हैं एक चैनल में। तो इस टाइप के आप कभी मत चलाइएगा, ओम्स मैचिंग करके चलाइए काफ़ी अच्छे से। और एक बात बताना चाहूँ आपको दोस्तों, अगर आप ओम्स मैचिंग करना नहीं जानते हैं कि एक स्पीकर में कितना ओम्स होता है, अगर आपके पास एट ओम्स का स्पीकर है, दो स्पीकर में कितना होता है, चार स्पीकर में कितना ओम्स बनता है, तो अगर आपके पास ओम्स कैलकुलेशन अगर आप नहीं जानते हैं तो वीडियो के नीचे जाइए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर सबसे नीचे आप कमेंट में भी आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहां से आप चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।